आखिर क्यों दुखी रहते हैं वृश्चिक राशि वाले, क्यों संघर्ष करते हैं, क्या उनके गुण, क्या उनके अवगुण है, साथ ही साथ कौन से वर्ष उनका भाग्योदय होता है, तीन शत्रु राशियां कौन सी है, इसके बारे में चर्चा करेंगे। साथ ही साथ इस कार्यक्रम में जानेंगे कि 2023 से 2025 के बीच में वृश्चिक राशि वालों पे किस तरह के ग्रह गोचर लगने वाले हैं। ये कार्यक्रम शनि के राशि परिवर्तन पे आधारित होगा, यानी कि 2023 से 2025 तक शनि जो है वो कुंभ राशि में विराजमान है, आपके चतुर्थ भाव में विराजमान है और कहीं ना कहीं वृश्चिक राशि पे 2023 से ढैया लगेगी। अब वो ढैया थोड़ा सा अशुभकारी भी है और वृश्चिक राशि वालों को मैं बताना चाहता हूं कि चतुर्थ भाव में ढैया परिवार जो आपके राशि पे जो ढैया लग रही है वो कहीं ना कहीं देखा जाए तो आपकी राशि से चतुर्थ भाव में, में शनि विराजमान है, तो कहीं ना कहीं देखा जाए तो परिवार में वाद विवाद उत्पन्न हो सकता है। साथ ही साथ आपके नौकरी और, और काम में 2023 से 2025 तक बाधा आ सकती है। साथ ही साथ अगर आप व्यापारी हैं तो आपका पार्टनरशिप में दिक्कत या व्यापार मंदा हो सकता है और हेल्थ में भी दिक्कत आ सकती है। लेकिन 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 मित्रों, कहा जाता है जन्म पत्रिका हर कोई बाचे, कर्म ना बाचे कोई। शनि की ढैया जरूर 2023 से 2025 में वृश्चिक राशि पे लगेगी, लेकिन अगर जो चीज़ इस कार्यक्रम में बताई जाएगी, जो अवगुण आपको बताया जाएगा, साथ ही साथ दुखी रहने के कारण बताए जाएंगे, अगर वो कारण आप कोशिश करें और वो गलतियां ना करें तो शनि की ढैया आपके लिए सामान्य फलदायक रहने वाली है। सबसे पहले जानते हैं वृश्चिक राशि वालों के बारे में कि वृश्चिक राशि वाले कैसे होते हैं। जैसा कि आप इनके राशि चिन्ह में देख सकते हैं, इनका राशि का चिन्ह क्या होता है, बिच्छू का निशान। यानी कि ये जो लोग होते हैं ये रहस्यवादी व्यक्ति होते हैं। कब क्या कर जाए किसी को कानों कान खबर नहीं होने देती। लोगों को अपना काम करके चौंका देते हैं, एकदम से मिठाई का डब्बा सामने ले आते हैं, लोग हैरान हो जाते हैं, अच्छा ये काम भी हो गया आपका, अच्छा ये काम आपने कब किया। यानी कि किसी को कानों कान अपने काम की खबर नहीं होने देते, दुनिया को चौंका देते हैं अपने हर काम से। ऐसे होते हैं वृश्चिक राशि वाले। वृश्चिक राशि वाले योजनाबद्ध तरीके से, फुल प्लानिंग से ही कोई काम करना पसंद करते हैं तथा वृश्चिक राशि वाले खाने पीने, कपड़ों के, सोना चांदी, गाड़ियों के बड़े शौकीन व्यक्ति होते हैं। यानी कि वृश्चिक राशि वाले देखा जाए तो खाना पीना और कपड़ों के बड़े शौकीन कहे जाते हैं। ये देखा जाए तो आत्म विश्वास से भरी हुई राशि होती है, फुल ऑफ कॉन्फिडेंस होता है, इंडिपेंडेंट राशि होती है, यानी कि किसी पे निर्भर नहीं होती, संघर्ष से ये आगे बढ़ते हैं और अपने अपनी योग्यता के बल पर एक मुकाम हासिल करते हैं। वृश्चिक राशि वाले लोगों के जीवन में भाग्य का बहुत बड़ा रोल नहीं होता, यानी कि अपनी पढ़ाई, अपनी योग्यता, अपनी मेहनत के बल ही ऐसे लोग आगे देखे गए हैं। इसलिए ऐसे लोग अगर देखा जाए तो वाणी में प्रवीण होते हैं, यानी कि इनसे बातों में कोई जीत नहीं सकता, निडर जातक होते हैं। साथ ही साथ ऐसे लोग सेना में होते हैं, पुलिस में होते हैं या डॉक्टर होते हैं, यानी मेडिकल विभाग में होते हैं, बहुत अच्छे गणितज्ञ होते हैं या उच्च अधिकारी होते हैं, क्योंकि अपनी प्रतिभा के बल पे आगे बढ़ते हैं, या नेता होते हैं, वकील होते हैं, या कुछ नहीं होंगे तो कहीं ना कहीं मुखिया हो जाएंगे। और मार्केटिंग की ज़बरदस्त समझ होती है, मार्केटिंग वाली ये राशि होती है। अधिकतर वृश्चिक राशि वाले मार्केटिंग में भी पाए जाते हैं। लेकिन जैसा मैंने बताया, भाग्य का बहुत बड़ा सहयोग इनकी लाइफ में नहीं होता, ये योग्यता या मेहनत के बल से, शिक्षा के बल से आगे बढ़ते हैं। साथ ही साथ इनको गलत बात पे, कोई व्यक्ति अगर इनसे गलत बात करे तो इनको जल्दी गुस्सा आ जाता है, याद रखिएगा। लेकिन ये उस व्यक्ति पे गुस्सा नहीं करते, कोई इनकी बुराइयां करता है तो एकदम से प्रतिक्रिया नहीं करते, सही टाइम का ये इंतजार करते हैं। जैसे शिव भगवान ने विष पिया था ना, उसी प्रकार से ये बुराई वाले को नोट कर लेते हैं, इस आदमी ने मेरी बुराई की है, और और उस गुस्से को पी जाते हैं। सही मौके पे चौका मारने वाले होते हैं, यानी कि जब मौका आता है तब उस व्यक्ति को अच्छा मजा भी ये लोग चखाते हैं। साथ ही साथ वृश्चिक राशि वाले परिवार पे जी जान लुटाने वाले व्यक्ति होते हैं, परिवार के लिए बड़े केयरिंग व्यक्ति कहे जाते हैं।
जी, आप ना दो शब्द गुरु जी के बारे में कहेंगे, जो आपका अनुभव रहा है और कब से आप गुरु जी से मिले हैं?
हाँ जी। हाँ जी। मैं इनसे 2011 में मिला था, मई के महीने में।
जी।
ठीक है जी। और जब से मैं इनसे मिला था और मैंने इनको अपनी जन्मपत्री दिखाई है, तो उस उस जन्मपत्री के आधार पे मेरे पे राहु की बहुत ज़्यादा दिशा खराब थी।
हम्म। जी।
तो उन्होंने मेरे को, पंडित जी ने मेरे को गोमेद की सलाह दी थी और मेरे को अंगूठी ग्रहण करवाई, पहनाई थी।
हाँ जी जी।
जब से मैंने अंगूठी ग्रहण करी है, मेरा जब से व्यापार में, घर में, बच्चों में सबसे अच्छा बढ़िया मेरा तालमेल चल रहा है और अब तक अच्छा चलता आया है।
चल रहा है। जी जी। जी।
और मैं फिर वापसी पंडित जी से मिलने के लिए आया हूँ।
जी जी जी।
तो उनके आशीर्वाद से मेरा काम वाम बढ़िया चल रहा चल रहा।
चलो। अच्छा अच्छा चलो बहुत बहुत धन्यवाद। माता रानी की कृपा रहे हमेशा आपका काम अच्छा चले।
हाँ जी।
जय माता दी।
जय माता दी।
अब ये बात होगी। और वृश्चिक राशि वाले बार्गेनिंग पावर इनकी बहुत जबरदस्त होती है। किसी भी मार्केट में इनको बैठा दीजिए, सस्ते से सस्ता प्रोडक्ट बार्गेनिंग करके, तर्क वितर्क करके ये लेके आएंगे, यानी तर्क वितर्क की क्षमता इनकी बहुत जबरदस्त होती है। अब वृश्चिक राशि वालों का भाग्योदय कब होता है? वृश्चिक राशि वालों का जो भाग्योदय है 27 साल से 36 साल के बीच में होगा। फिर इनका एक और गोल्डन पीरियड आएगा, वो आएगा इनका 45 साल से 55 साल में। इसमें पद प्रमोशन होती है, सरकारी नौकरी लगती है, या फिर अब्रॉड सेटल्ड होते हैं, या अच्छा इनको धन प्राप्त होता है। अब इनकी शत्रु राशियां क्या है जिनसे इनको दूर रहना चाहिए? वो है मिथुन राशि, कर्क राशि, तुला राशि। ये तीन राशियां इनकी शत्रु राशियां हैं, इनसे इनकी कभी नहीं पटेगी। इनके साथ में धन का आदान प्रदान या पार्टनरशिप नहीं करनी चाहिए। अब चौथी और अंतिम बात, क्यों दुखी रहती है वृश्चिक राशि वाले? वैसे तो वृश्चिक राशि वाले गवर्नमेंट जॉब में उच्च अधिकारी पद में होते हैं, लेकिन कुछ वृश्चिक राशि वाले बच्चे आज भी संघर्ष कर रहे हैं। कारण क्या है, क्यों उनको इतना परिश्रम करना पड़ता है? क्योंकि उनकी तीन ड्रॉबैक हैं। अगर वो तीन ड्रॉबैक को सही कर लेंगे तो 2023 से 25 में कामयाबी के शिखर में पहुंचेंगे। पहला ड्रॉबैक, अगर वृश्चिक राशि वाले जातक और जातिकाएं झूठ का प्रयोग ज़्यादा करते हैं, निंदा लोगों की ज़्यादा करते हैं, तो कहीं ना कहीं उच्च अधिकारी वर्ग इनसे अच्छा खासा नाराज रहता है। कहीं ना कहीं बुद्धिमान लोग इनसे नाराज रहते हैं, जिस कारण से बुद्धिमानों का हाथ इनके ऊपर से उठ जाता है, जिस कारण से ये ज़्यादा सफल नहीं होते। इसलिए वृश्चिक राशि वालों को झूठ का सहारा कम लेना चाहिए। दूसरा इनका ड्रॉबैक, दिखावे वाली लाइफ में जीना और अधिक कर्जा लेना। बहुत बार क्या होता है, ब्रांडेड चीज़ों के शौकीन होते हैं, बड़ी गाड़ी खरीद लेते हैं, बड़े घर में रहना पसंद करते हैं, चाहे किराए का ही घर हो, हो वो अच्छी सोसाइटी में रहना पसंद करते हैं, साथ ही साथ ब्रांडेड कपड़ा पहनना पसंद करते हैं। और ऐसे में क्या होता है, आय से अधिक व्यय कर बैठते हैं और साथ ही साथ कर्जा अपने ऊपर चढ़ा बैठते हैं। फिर कर्जा के लिए एक की टोपी दूसरे के सर पे ऐसा करना पड़ता है, एक का कर्जा होता है दूसरे से झूठ बोल के ले लिया, दूसरे से कर्जा उतारा तीसरे से झूठ बोल के ले लिया। तो ऐसे में मार्केट में इनका नाम बदनाम हो जाता है, कोई इनके साथ में आगे बढ़ना नहीं चाहता, कोई हाथ नहीं मिलाना चाहता, जिस कारण से डाउनफॉल आता है। तीसरा ड्रॉबैक वृश्चिक राशि का होता है कि वृश्चिक राशि वाले क्योंकि तर्क शक्ति में बहुत अच्छे होते हैं, ठीक है, और ऐसे में क्या होता है कि लोग इनसे इम्प्रेस हो जाते हैं। कोई व्यक्ति इनसे पहली बार मिले तो ये इम्प्रेस कर देते हैं, ये बात तो है वृश्चिक राशि वालों में। तो ऐसे में एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर या जीवन में बहुत सारे संबंध पाए जा सकते हैं। अगर आप इतने सारे संबंध अगर वृश्चिक राशि वाले रखते हैं तो इनका पूरा एफर्ट उसी को मेंटेन करने में लग जाता है, जिस वजह से करियर पे ध्यान नहीं दे पाते और डाउनफॉल में चले जाते हैं। तो ये तीन ड्रॉबैक हैं, अगर वृश्चिक राशि वाले ठीक करेंगे तो जन्म पत्रिका हर कोई बाचे कर्म ना बाचे कोई, यानी कि आप अपने कर्मों पे ध्यान देंगे तो ग्रह कितने ही खराब क्यों ना हो, लेकिन आप पे उसका असर नहीं होगा। तो मित्रों, इस कार्यक्रम में बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाजत, जय माता दी।
मेरा नाम समीर आर्य है। मैं तंजानिया का रहने वाला हूँ। मैं एक कंपनी में काम करता जहाँ मेरे बहुत सारे दोस्त बन गए थे। मैं उनके साथ रह के वहाँ पे बहुत नशा करने लग गया था। नशे का बहुत आदी हो गया था। मेरे घर वाले मुझसे बहुत फ्रस्ट्रेट हो गए थे, परेशान हो चुके थे। फिर उसके बाद मेरे को पंडित जी के पास लेके आई मेरी मम्मी। फिर मैं पंडित जी के पास आया तो मुझे पहले बहुत रूड अजीब सा लगने लग गया था कि पंडित जी कैसे ठीक करेंगे। फिर उसके बाद जब धीरे धीरे एक बार, एक दो बार आया, फिर पंडित जी ने मुझे एक कवच दिया, जिसकी वजह से आज मैं सारा नशा छोड़ चुका हूँ और अपनी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा खुश हूँ।